मेरे परिवारजनों, कुछ दिन पहले ही देश ने एक इतिहास रचा है। नारी शक्ति वंदन अधिनियम संसद में पारित हो गया है, लेकिन इस कानून ने कांग्रेस और इसके घमंडिया गठबंधन के नेताओं की पोल खोल दी है, उनको बेनकाब कर दिया है। ये लोग कभी महिला आरक्षण के समर्थन में नहीं थे, इसलिए अब ये कानून बनने के बाद ये बौखला गए हैं। ये लोग आए दिन देश की बेटियों के लिए अपमानजनक भाषा में बात कर रहे हैं। इनको समझ ही नहीं आ रहा है कि Modi ने बहनों को दी Guarantee Modi ने पूरी कैसे कर ली। ये नहीं जानते Modi की Guarantee यानी हर Guarantee पूरा होने की Guarantee. मेरे परिवारजनों, कांग्रेस को Rajasthan की महिलाओं की किसी तकलीफ से भी कोई लेना देना नहीं है। जब तक कांग्रेस की Delhi में सरकार रही, उसने कभी पानी की चिंता नहीं की। भाजपा की केंद्र सरकार ने चार वर्ष पहले हर घर जल पहुंचाने का अभियान शुरू किया। चार वर्ष में देश भर के दस करोड़ नए परिवारों तक पाइप से पानी पहुंचाया गया है। लेकिन यहां की कांग्रेस सरकार उस तेजी से काम करने ही नहीं दे रही है। जिस तेजी से काम करना हम चाहते हैं वो रुकावटें डालती रहती है। यहां तो पानी की उस योजना में भी भ्रष्टाचार को बढ़ावा दिया जा रहा है। मेरे परिवारजनों, आप देखिए, हमारा देश ऐसा है कि कोई परिवार अगर पानी की प्याऊ भी लगा देना तो पीढ़ियों तक उस परिवार का गौरव और सम्मान होता है। विशेषकर Rajasthan और गुजरात में आज भी पानी के लिए काम करने वाले लाखा वणजारा को पूरा Rajasthan और गुजरात डगर डगर याद करता है। करता है कि नहीं करता है? पानी का महत्व है कि नहीं है? अब आप देखिए, भाजपा का चरित्र देखिए, आप भाजपा को समझिए।
एक उदाहरण से आप भाजपा के चरित्र को जान सकते हैं। हिंदुस्तान में कई राज्य हैं जहां नदियों के पानी को लेकर के एक राज्य दूसरे राज्य से मार काटने वाली लड़ाई लड़ रहे हैं। एक बूंद पानी एक राज्य दूसरे राज्य को देने को तैयार नहीं है। लेकिन ये भाजपा का चरित्र देखिए, जब गुजरात में BJP की सरकार थी, मुझे मुख्यमंत्री के नाते सेवा करने का मौका था, नर्मदा का पानी हमारे Rajasthan को जरूरत थी, एक घंटा नहीं लगाया, हमने नर्मदा का पानी आज भी Rajasthan को देते हैं और उपकार नहीं करते। हमें गर्व होता है कि मेरे किसान भाई बहनों को हम पानी पहुंचा रहे हैं। ये हमारा चरित्र है।